Hello dear students, welcome in ASC starter. Dear students, ये जो वीडियो है ये एक जनवरी से लेकर जो पंद्रह जनवरी तक जो wintervacation पड़ता है ना, उसके रिगार्डिंग रहने वाली है। मैं आपको बता दूं कि जो नाइन्थ क्लास से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चे हैं ना, उनकी रेमेडियल क्लास लगेगी और क्या-क्या टाइमिंग होगी, कौन-कौन सा पीरियड लगेगा, इसमें बहुत कुछ दे रखा है, आपको पेशेंस से सुनना होगा, ठीक है। मतलब जो छुट्टियां पड़ रही थी ना, वो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ क्लास के बच्चों के लिए नहीं है, ठीक है। अब आगे सुनिए, देखिए आपकी जो एक्स्ट्रा क्लासेस है ना, मतलब आप एक्स्ट्रा क्लासेस बोल लीजिए या रेमेडियल, मतलब आपको जिस चीज़ में कमजोरी लगती है ना, जिस विषय में आप कमज़ोर हैं, उसमें स्पेशल आपको इंफॉर्मेशन, आपको नॉलेज और बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, ठीक है। और ये दो तारीख से लेकर चौदह तारीख तक रहेंगी। और जो मॉर्निंग शिफ्ट वाले हैं ना, उनकी जो क्लासेस हैं वो इस प्रकार से रहेंगी। आप टाइम देख सकते हैं, टीचर कितने बजे तक रहेंगे और बच्चे कितने बजे तक रहेंगे ये बता रखा है। आपको साढ़े आठ बजे स्कूल में प्रेजेंट हो जाना है और बारह पचास तक आपकी क्लास रहेगी। फर्स्ट पीरियड आपका देख लो एक घंटे का, सेकंड पीरियड आपका एक घंटे का, फिर रिसेस हो जाएगी आपकी बीस मिनट की, फिर थर्ड पीरियड, फिर फोर्थ पीरियड। ऐसे ही जो इवनिंग शिफ्ट वाले हैं उनकी जो क्लासेस हैं वो डेढ़ से ढाई की रहेगी फर्स्ट पीरियड की, फिर उसके बाद ढाई से साढ़े तीन की, फिर उसके बाद बीस मिनट की रिसेस हो जाएगी, फिर थर्ड पीरियड रहेगा साढ़े तीन, मतलब तीन पचास से चार पचास का, फिर चार पचास से पाँच पचास का। तो इस तरीके से जो है इनका टाइम टेबल रहने वाला है। अब जो चार पीरियड है ना, उसमें कौन सी क्लासेस होंगी, देखिए नाइन्थ और टेंथ की बात की जाए तो उनकी इंग्लिश की, साइंस की, मैथ्स की दी जाएंगी, ठीक है। और आप देखेंगे चार पीरियड है, तो यहाँ बताया गया कि इंग्लिश, साइंस और मैथ तो रोज मिलेगी मिलेगी, बाकी जो एक पीरियड है ना, तो बच्चा जिसमें ज़्यादा कमज़ोर होता है तो उसके हिसाब से वो एडजस्ट कर दिया जाएगा। जैसे कभी एसएसटी हो गई, कभी हिंदी हो गई, तो उस हिसाब से वो तय कर दिया जाएगा, वो आपके स्कूल वाले आपको बता देंगे, ठीक है। लिखा भी है कि जो हेड ऑफ स्कूल होंगे वो अपने आप टाइम टेबल पहले बना के रख लेंगे ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। और पूरा मैनेजमेंट रहना चाहिए, टीचर्स टाइमली अवेलेबल रहने चाहिए, वो सब हेड ऑफ स्कूल के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है। और यहाँ पर टेंथ और ट्वेल्थ के बारे में बता रखा है, टेंथ और ट्वेल्थ के बारे में ये बता रखा है कि जो प्री बोर्ड के क्वेश्चन पेपर्स है ना, चाहे वो इवनिंग शिफ्ट के हो या मॉर्निंग शिफ्ट के हो, तो एक बात और बता दूं कि मैंने इवनिंग और मॉर्निंग शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर भी डाल रखे हैं, उनके आंसर की भी डाल रखे हैं, वो भी वीडियोस देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा एक प्लेलिस्ट का, ठीक है।
तो यह बता रखा है कि जो भी प्री बोर्ड के क्वेश्चन पेपर होंगे ना, चाहे वो मॉर्निंग के हो या इवनिंग के हो, तो उसकी प्रैक्टिस आपको करवाई जाएगी, रिवीजन करवाई जाएगी। और जिस चीज़ में या जिस टॉपिक में या जिस सब्जेक्ट में बच्चा वीक है उसमें उसको तैयारी करवाई जाएगी। तो आपको पता ही है चार पीरियड आपके लगेंगे, तो वो हेड ऑफ स्कूल अपने आप डिसाइड कर लेंगे कौन से पीरियड देने, किस हिसाब से देने, और उसमें आपको अपनी प्रॉब्लम्स पूछनी है और अच्छे से पूछना ताकि वो हर कमी दूर हो सके जो आपके नंबर, ठीक है, बढ़ाने से आपको रोक रही है, ठीक है ना। खूब पढ़ाई करनी है आपको। और जो इलेवेंथ क्लास वाले बच्चे हैं उनकी भी क्लासेस लगेंगी, ठीक है। तो जो भी वो हेड ऑफ स्कूल डिसाइड करेंगे कि कौन कौन से पीरियड किस किस चीज़ के लगाने हैं, तो वो उसी के अकॉर्डिंग जो है आपको क्लासेस लेनी होंगी। तो यही थी वीडियो, होप आपको समझ में आ गई होगी। कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और ये भी बता सकते हैं कि वीडियो की कौन सी चीज़ आपको अच्छी लगी और क्या चीज़ थी जिसने आपको डिसअपॉइंट कर दिया। तो बस इतना ही था आज की वीडियो में। Thank you for watching and listening carefully. Take care dear students.